ऑस्ट्रेलिया दौरे पर गई टीम इंडिया को टेस्ट सीरीज शुरू होने से पहले ही परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। अपने कुछ अहम खिलाड़ियों के बिना ही टीम इंडिया को 22 नवंबर से पर्थ में होने वाले पहले टेस्ट में उतरना है। ऐसे में टीम इंडिया को हर उस खिलाड़ी की जरूरत है जो उसकी मदद के लिए उपलब्ध हो सके। स्टार तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी ऐसे ही खिलाड़ी हैं जिनकी फिटनेस पिछले एक साल से चिंता का विषय बनी हुई है, लेकिन अब उन्होंने मैदान पर वापसी करते हुए इस चिंता को कुछ कम जरूर कर दिया। रणजी ट्रॉफी में दमदार वापसी कर शमी ने ऑस्ट्रेलिया दौरे के लिए दावेदारी ठोकी है, लेकिन टीम इंडिया अभी भी उनको लेकर किसी तरह की जल्दबाजी के मूड में नजर नहीं आ रही। पिछले एक साल से चोट के कारण बाहर चल रहे 35 साल के तेज गेंदबाज शमी को ऑस्ट्रेलिया दौरे के लिए चुने गए 18 सदस्यों वाले स्क्वाड में जगह नहीं मिली। इस वक्त तक शमी पूरी तरह से फिट भी नहीं हुए थे और रणजी ट्रॉफी में भी वापसी नहीं कर सके थे। हालांकि पिछले हफ्ते ही शमी मैदान पर लौटे और बंगाल की तरफ से मध्य प्रदेश के खिलाफ मुकाबले से उन्होंने cricket एक्शन में वापसी कर दी। शमी ने दोनों पारियों में जबरदस्त गेंदबाजी की और सात विकेट हासिल की। सबसे खास बात तो ये रही कि शमी ने पूरे मैच में कुल चवालीस दशमलव तीन ओवर की गेंदबाजी की और किसी तरह की परेशानी भी नहीं दिखी, जो उनकी फिटनेस में सुधार के बारे में बताने के लिए काफी हो। शमी की इस दमदार वापसी के दम पर बंगाल ने मध्य प्रदेश को ग्यारह रन से हरा दिया। इसके बाद से ही माना जा रहा था कि शमी को अब तुरंत ही ऑस्ट्रेलिया रवाना कर दिया जाएगा, जहां वो दूसरे टेस्ट मैच से टीम इंडिया का हिस्सा बन सकते हैं। मगर ऐसा नहीं है, क्योंकि टीम मैनेजमेंट उनको लेकर किसी तरह का खतरा उठाने को तैयार नहीं। रिपोर्ट्स के मुताबिक बीसीसीआई शमी को तुरंत ऑस्ट्रेलिया नहीं भेजना चाह रही। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि टीम मैनेजमेंट का मानना है कि शमी को अभी कुछ और मैच खेलने चाहिए ताकि वो मैच फिटनेस हासिल कर सके। इसके बाद ही शमी को ऑस्ट्रेलिया भेजने पर फैसला होगा। ऐसी स्थिति में स्टार तेज गेंदबाज के सामने अब सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में खेलने का ही विकल्प बचा है। ये T twenty tournament Perth test शुरू होने के एक दिन बाद यानी तेईस नवंबर से शुरू हो रहा है। ऐसे में शमी इस टूर्नामेंट में भी बंगाल के लिए शुरुआती एक दो मैच खेल सकते हैं, जिसके बाद वो ऑस्ट्रेलिया जा सकते हैं। भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच दूसरा टेस्ट मैच छह दिसंबर से एडिलेड में होगा। ऐसे में ऑस्ट्रेलिया पहुंचने के बाद शमी के पास अभ्यास के लिए पर्याप्त वक्त भी मिल जाएगा। यहां तक कि दूसरे टेस्ट से पहले टीम इंडिया एक अभ्यास मैच भी खेलेगी, जहां मोहम्मद शमी खुद को परख सकते हैं। फिलहाल इस अपडेट में इतना ही। आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, कमेंट्स में अपनी राय दीजिएगा।